हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में आने वाले बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आज मैं आप सबों के लिए बहुत ही डिलीशियस snacks की रेसिपी लेके आई हूँ। आज मैं kachori की रेसिपी लेके आई हूँ। ये kachori ताज़े हरे मटर से बनी हुई है। ये खाने में बहुत ज़्यादा लाजवाब होती है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। ये मैंने बहुत ही ईजी तरीक़ा से यहाँ बनाया है और झटपट से सुबह के नाश्ते में आप इसे बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनी है। ये देखिए, आप सुन पा रहे होंगे आवाज़। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और इसे मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए कितनी लाजवाब, कितनी खस्ता बनी है हमारी ये kachori. तो आप भी बस छोटी सी कुछ कुछ ट्रिक ट्रिक्स है, टिप्स है, उसको फॉलो करें और बनाएं बहुत ही लाजवाब, बहुत ही खस्ता, बहुत ही डिलीशियस kachori. वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितना हो सके शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये वीडियो। यहाँ पे मैंने दो कप मैदा ले लिया है। आप अपने हिसाब से जितना बनाना चाहें उस हिसाब से, कटोरी के हिसाब से भी दो कटोरी आप मैदा ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो कप मैदा ले लिया है। तो अब इसमें मैं अजवाइन ऐड करूँगी। तो आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया हुआ है, उसे हल्का सा हाथ से क्रश कर ले, इससे अच्छी टेस्ट आती है अजवाइन की। और यहाँ पे मोयम के लिए मैंने रिफाइन ऑयल का यूज़ किया है। आप घी भी डाल सकते हैं। रिफाइन ऑयल मैंने चार पाँच चम्मच यूज़ किया है और ज़रा सा नमक मैंने ऐड किया है स्वाद अनुसार। तो आधा चम्मच के करीब मैंने नमक लिया है और इसे देखिए अच्छे से मिलाना है। और, और इस तरह से देखिए जब ये हाथ में इस तरह से बनने लग जाए तब आपको ये समझना है कि ये डो के लिए परफेक्ट हो चुकी है। तो अब इसे डो लगाना है। डो लगाने के लिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड किया है और एक स्मूथ डो रेडी करना है। स्मूथ से मतलब ये है कि आप ना तो डो को ज़्यादा कड़ा करें और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट होनी चाहिए, एकदम मीडियम में होनी चाहिए। और इस तरह से मैंने इसे थोड़ा देरी के लिए ढक के रख दिया करीब पाँच से दस मिनट के लिए। और यहाँ देखिए मैंने हरा मटर लिया हुआ है। हरे मटर को मैं अभी मिक्सर ग्राइंडर में डाल के हल्का सा दरदरा पीसने वाली हूँ। तो ये रही मिक्सर जार और यहाँ पे मैंने इसे हल्का दरदरा पीस लिया है। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड, बहुत ही दरदरा मैंने पीसा है। तो इसी तरह से आपको भी पीस लेनी है। और चलिए अब मसाला इसकी बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने दो चम्मच तेल लिया है और इस तेल में मैंने यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हींग डाल दिया। और हींग के बाद मैंने ये देखिए धनिया लिया है। धनिया मैंने गोटा लिया था और इसे हल्का सा दरदरा कर लिया है।
आप धनिया
एक चम्मच लेकर के उसे हल्का दरदरा कर ले, उस फिर उसे इसमें डाल दें। एक चम्मच मैंने सौंफ को दरदरा करके लिया है, एक चम्मच मैंने जीरा दरदरा करके लिया है और वन फोर टेबल स्पून मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर लिया है, वो भी दरदरा ही किया हुआ है। और ये है अदरक और लहसुन, दोनों मैंने एक एक चम्मच लिया है, उसे भी ग्रेट कर लिया है। और आधा आधा मैंने यहाँ पे प्याज भी ले लिया है, तो इसे भी मैंने बारीक कर लिया है। तो अब ये सभी को मैं एक साथ मिक्स करके इसे भून लेती हूँ।
ताकि सब में सभी अच्छा से भुना जाए। और प्याज को हमें पहले नहीं, इसी के साथ में भूनना है ताकि उसमें एक हल्का सा क्रंची टेस्ट आए। तो ये देखिए, अब हल्का सा भुनने के बाद मैं यहाँ पे हल्दी ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा और वन फोर टेबल स्पून मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया है और ये लास्ट में स्वादानुसार नमक ऐड कर रही हूँ। तो नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ ही मैंने यहाँ लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। लाल मिर्च का पाउडर की जगह आप हरी मिर्च भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने लाल मिर्च ही ऐड किया है। तो अब ये सभी को मैं अच्छे से भून लेती हूँ ताकि सभी मसाला अच्छे से मटर के दाने में मिक्स हो सके। तो अब ये सभी को अच्छे से भूनने के बाद लास्ट में इसमें टमाटो सॉस और एक चम्मच मैंने चिली सॉस लिया है। ये दोनों भी ऑप्शनल है, आप ले भी सकते हैं, नहीं भी ले सकते हैं। मुझे इसकी टेस्ट पसंद है, इसीलिए मैं यहाँ ले रही हूँ और इसे भी अच्छे से मिला ले रही हूँ इसमें। तो अब मसाला हमारी अच्छे से भुना चुकी है। तो इसी समय मैंने हल्का दरदरा किया हुआ मैंने यह हरा मटर जो अभी मैंने पीसा था, हल्का दरदरा, उसे यहाँ पे ले लिया है और ये सभी मसाले में अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसे भी भूनना है। अब तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी सोंधी सोंधी खुशबू आ रही है मसाले की। और लास्ट में जब ये अच्छे से भुना जाए तो करीब एक से डेढ़ चम्मच आप यहाँ पे आमचूर पाउडर ले लें या फिर चाट मसाला पाउडर ले लें, बहुत अच्छी टेस्ट आती है। तो इसे लेना ना भूलें आप। तो ये अब हो गई है, हल्का सा मैं भून के इसे मैं बंद करने वाली हूँ अब फ्लेम। तो ये देखिए, मैं इसे दूसरे किसी छोटे से बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर लिया ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए। और ये देखिए, ये ठंडी हो चुकी है और ये डो का भी, डो भी अच्छे से सेट हो गई है। इसे मैंने 10 से 15 मिनट तक के लिए छोड़ दिया था तो ये अच्छे से सेट हो चुकी है। तो हल्का सा मैं मिक्स कर लेती हूँ इसे और इसकी एक छोटी छोटी बॉल्स बना ले रही हूँ। देखिए इस तरह से, उस हिसाब से आप बॉल्स रेडी कर लें। और इस तरह से एक बॉल बॉल को मैं यहाँ पे ले करके इसकी छोटी छोटी कटोरियाँ तैयार कर रही हूँ। इस तरह से देखिए छोटी सी कटोरी बना लेनी है। इस तरह से देखिए घुमाते हुए आप इसे इतनी छोटी वाली कटोरी बना लें और उसके बीच में स्टफिंग को आप भर दें। जो मटर वाली हरे मटर की स्टफिंग अभी रेडी किया हुआ था ना, उसे अच्छे से पहले आप ठंडा कर लें, उसके बाद ही आप इसमें भरें। तो मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया है और इसमें अब मैं भर दी हूँ इस तरह से। इसके मुंह को बंद कर आराम से इसके उस उसे अच्छे से बंद करना है और इस तरह से ऊपर तरफ में इसे पतला करते जाना है। इस तरह से देखिए बहुत ही अच्छी कचौड़ियाँ बन गई और इसे हल्का सा बेलना है, बहुत ज़्यादा आपको नहीं बेलनी है फ्रेंड, हल्का सा। देखिए ये बेला चुकी है हल्का सा। तो अब ये हमारी पहले कचौड़ी रेडी है। तो एक और मैं बना के दिखा रही हूँ। इस तरह से देखिए दूसरा बॉल मैंने लिया है और इसका छोटा सा कटोरी मैंने बनाया और उसमें स्टफिंग को फिल कर दिया।
तो ये देखिए, ये सभी इसमें दो तीन चम्मच स्टफिंग को लेकर के इसमें डाल दें और उसके बाद फिर उसी तरह से इसकी कचौड़ियाँ बना लें। और इस तरह से हल्का सा देखिए हाथों से अपने हथेली के हेल्प से आप इसे प्रेस करें तो ये बहुत ही अच्छे से ये कचौड़ियाँ रेडी होती है। इस तरह से देखिए फ्रेंड, और इसे अभी हल्का से मैं बेल लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे भी हल्का सा बेल लिया है। तो बस हो गई है रेडी। इसी तरह से सभी कचौड़ियों को मैं रेडी कर लेती हूँ। तो बहुत ही अच्छी लगती है और बहुत ही डिलीशियस भी बनती है। तो ये देखिए मैंने सभी कचौड़ियों को रेडी कर लिया है और यहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था पहले ही। और तेल हमारी लो टू मीडियम फ्लेम में गर्म है, ज़्यादा हीट नहीं करनी है आपको। और ये देखिए एकदम लो फ्लेम में आप इसे बनाएं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रंची क्रिस्पी kachori बनती है फ्रेंड। तो इसे आप एकदम ध्यान रखें कि एकदम फ्लेम लो होनी चाहिए। पहले तो आप इसे अच्छे से तेल को गर्म कर लें, उसके बाद आप एकदम लो कर दें आप। तो इस तरह से देखिए बहुत ही धीमी धीमी आपको फ्लेम में इसे बनाना है। तो इस तरह से बनाएंगे तो आप बहुत ही ये kachori बहुत ही खस्ता बनती है और बहुत ही अच्छी भी लगती है खाने में। तो तो इसे गोल्डन ब्राउन करके आप इसे निकाल लें। और इस तरह से मैंने दूसरा डाला है। तो इसे भी उसी तरह से लो फ्लेम में बना करके हमें अच्छे से पलट पलट के लो फ्लेम में बनाएं, बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। तो इस तरह से मैंने देखिए इसे भी गोल्डन करके निकाल लिया है। तो आप देख पा रहे हैं फ्रेंड कितनी खस्ता बनी है। आप आवाज़ भी सुन पा रहे होंगे फ्रेंड, देखिए कितनी खस्ता है और जितनी ये डिलीशियस दिख रही है उससे ज़्यादा ये स्वादिष्ट बनी है। आप इसे ज़रूर एक बार बनाएं, मुझे विश्वास है आप सबों को ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपको ये वीडियो, ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के बताना बिल्कुल ना भूलें। चैनल अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितना हो सके वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली में शेयर करें।